अध्याए पंध्रे पुरुशोत्तम योग और प्रक्रति के तीन गुणों द्वारा पोशित हैं इसकी टहनिया इंद्रिय विशय हैं इस व्रक्ष की जणे नीचे की और भी जाती हैं जो मानव समाज के सकाम कर्मों से बन्धी हुई हैं इस व्रक्ष के वास्तविक सरूप का नुभव इस जगत में नहीं किया जा सकता कोई भी नहीं समझ सकता कि इसका आदी कहा हैं अंत कहा हैं या इसका आधार कहा हैं लेकिन मनुष्य को चाहिए कि इस द्रण मूल वाले व्रक्ष को विरक्ति के शस्त्र से काड़ गिराए तत्पश्चात उसे ऐसे इस्थान की खोज करनी चाहिए जहां जाकर लोटना ना पड़े और जहां उस भगवान की शर्ण ग्रहन कर ली जाए जिस से अनादी काल से प्रतेक वस्तु का सूत्रपा तथा विस्तार होताया है जो जूटी प्रतिष्ठा मोह तता कुसंगती से मुक्त हैं जो शाष्वत तत्व को समस्ते हैं जिनोंने भोतिक काम को नश्ट कर दिया है जो सुख तता दुख के द्वंद से मुक्त हैं और जो मोहरईत होकर परंपुरुष के शर्णागत होना जानते हैं वे उस शाष्वत राज्य को प्राप्त होते हैं वे मेरा परंधाम न तो सूर्य या चंद्र के द्वारा प्रकाशित होता है और न अगनी या बिजली से जो लोग वहां पहुंच जाते हैं वे इस भोतिक जगत में फिर से लोट कर नहीं आते इस बद्द जगत में सारे जीव मेरे शाष्वत अंश हैं बद्द जीवन के कारण वे चहो इंद्रियों से घोर संघर्ष कर रहे हैं जिन में मन भी संमलित है इस संसार में जीव अपनी देहात्म बुद्धी को एक शरीर से दूसरे में उसी तरह ले जाता है जिस तरह वायु सुगंदी को ले जाता है इस प्रकार वे एक शरीर धारन करता है और फिर इसे प्याक कर दूसरा शरीर धारन करता है इस प्रकार दूसरा इस्थुल शरीर धारन करके जीव विशेश प्रकार का कान आख जीव नाख तथा इस परशिंद्रिय प्राप्त करता है जो मन के चारोर संपुंजित हैं इस प्रकार वे इंद्रि पाते हैं कि प्रकृति के गुणों के अधीन वे किस तरह के शरीर का भोग करता है लेकिन जिसकी आँखें ग्यान में प्रशिक्षित होती हैं वे यह सब देख सकता है आत्म साक्षातकार को प्राप्त प्रयत्नशील योगी जन यह सब इस पश्ट रूप से देख सकते हैं ले प्रशिय के अंधकार को दूर करता है मुझ से ही निकलता है चंद्रमा तथा अगनी के सेज भी मुझ से उत्पन है मैं प्रत्येक लोग में प्रवेश करता हूँ और मेरी शक्ती से सारे लोग अपनी कक्षा में सिर रहते हैं मैं चंद्रमा बनकर समस्ट वर्श्वतियों को जीवन रस्तदान करता हूँ मैं समस्त जीवों के शरीरों में पाचन अगनी हूँ और मैं श्वात प्रश्वात में रहकर चार प्रकार के अन्नों को पचाता हूँ मैं प्रतेक जीव के हिदे में आसीन हूँ और मुझसे ही स्मृती, जान तथा विस्मृती होती है। मैं ही वेदों के द्वारा जानने योग्य हूँ। निसंदे मैं वेदान का संक्रन करता तथा समस्त वेदों का जानने वाला हूँ। जीव दो प्रकार के हैं, चुत तथा अचुत। भौती जगत में प्रतेक जीव चुत होता है और आध्यात्मी जगत में प्रतेक जीव अचुत कहलाता है। पुरुष के रूप में विख्षात हूँ। जो कोई भी मुझे संश रहित होकर पुरुष उत्तम भगवान के रूप में जानता है, वेद सब कुछ जानने वाला है। अतयवे भरत पत्र वेद्यक्ति मेरी पूर्ण भक्ति में रथ होता है। हे अनग, यह गेदिक शास्तों का सरवाजिक कुप्त अंश है, जिसे मैंने अब प्रकट किया है। जो कोई से समझता है, वह बुद्धिमान हो जाएगा और उसके प्रयास उन होंगे। yashu world. Please like, share, comment and subscribe.